BA 1st semester में है, BA 1st semester में है, उनके लिए हम लेके आए हैं Economics। Economics का पेपर है 2022 के लिए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों को देखेंगे। यहां से देखो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, देखो 22 में हो या फिर 23 में, मैं मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्या है आपके एग्जाम के लिए, ये सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है जो मोस्ट मोस्ट है भाई, मैं आपको वीडियो बनाकर एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि आप अच्छी तरीके से याद कर सके। और मैंने 2022 में आने वाले क्वेश्चन दे रखे हैं, एग्जाम से 2 दिन पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देता हूं, वही पेपर में जो छपे होते हैं भाई आपको बताता हूं। Paper Hacker यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लो। यदि जिन जिन छात्रों के एमसीक्यू क्वेश्चन मतलब कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं, उनके लिए हमने अलग से PDF बना के अपलोड कर रखी है, या फिर आप इसके साथ में नोट्स भी डाउनलोड कर पाएंगे। टेलीग्राम का चैनल, टेलीग्राम पर बेटा लिंक दे रखा है, सारे नोट्सों का वहां जाके सब्सक्राइब कर सक, मतलब वहां जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां देखो सभी लोग बताएंगे, देखो मांगों को प्रभावित करने वाले तत्व एवं घटकों का वर्णन आपको बताना है। देखो मांगों को प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं, मांगों को प्रभावित कौन कर सकता है, उन तत्वों के बारे में और उनके घटक, तत्वों को हम घटक भी बोल सकते हैं, ठीक है, वो कौन कौन से हैं वो आपको बताना है। या फिर आपसे दूसरे टाइप से क्वेश्चन बनता है कि मांग फलन का वर्णन करो, आपसे पूछेगा, दो टाइप से क्वेश्चन बन सकता है, या तो मांग को प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं या फिर मांग फलन का वर्णन करो, इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है। अब हम इस क्वेश्चन को कैसे याद करें, बिल्कुल शॉर्ट में हमें बता रहे हैं आपको। जो प्रोफेसर वाटसन थे, याद रखना, जो प्रोफेसर वाटसन थे उन्होंने एक सिंपल भाषा में इस वर्ड को निचोड़ बताया कि भाई ये चीज होता है, इसको ये समझा जाता है, तो मैं आपको वो समझा रहा हूं, ठीक है। तो ध्यान से देखना, मैं आपको अब यहां से देखो, जब भी कभी ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो आप यहां से सिंपल उत्तर लिखना स्टार्ट करेंगे। देखो बोला गया है मांग फलन में इस बात का पता लगाना होता है, मांग फलन का मतलब होता है इस बात का पता लगाना होता है, देखो कि कौन कौन से तत्व मांग को मांग को निर्धारित करते हैं, ये बोला गया है। मांग फलन का मतलब ये होता है, उनको ये पता पता लगाना होता है कि कौन कौन से तत्व हैं जो मांग को निर्धार निर्धारित करते हैं। अब यहां से आप कैसे निर्धारित की बात करेंगे, अब देखो यहां की बात की जाए, अब यहां से कौन कौन से तत्व निर्धारित करते हैं वो बात करेंगे, लेकिन पहले इसको पढ़ लेते हैं। कह रहा है किसी बाजार में एक निश्चित समय पर किसी वस्तु का मांग फलन उस वस्तु की खरीदी जा सकने वाली विभिन्न मात्राओं तथा उन मात्राओं को निर्धारित करने वाले तत्वों के बीच के संबंध को क्या करती है, व्यक्त करती है, ठीक है। अब यहां तक आपको एक्सप्लेन करना है बस, अब इतना आपको समझ में आ गया। चलो अब यहां देखो, उसके बाद में देखो मांग को प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं। देखो यहां उन्होंने सिंपल दे रखा है, ऊपर से भी फिर से मैं दोबारा से रिपीट करता हूं। तो मांग फलन के इन बातों को देखो, कह रहा है मांग फलन के इस बातों का पता लगाना होता है। तो मांग फलन का मतलब यह होता है कि कौन कौन से तत्व मांग को निर्धारित करते हैं, ठीक है, कौन कौन से तत्व हैं जो मांग को निर्धारित करेंगे, फलन का मतलब ये होता है। अब देखो इसके बाद में क्या हुआ, यहां से पढ़ा, देखो किसी बाजार में एक निश्चित समय पर, कोई बाजार है, एक निश्चित समय पर किसी वस्तु की मांग फलन में उस वस्तु की खरीदी जा सकने वाली जो विभिन्न मात्राओं एवं उन मात्राओं को निर्धारित करने वाले तत्वों के बीच में संबंध व्यक्त करता है, उनको हम मांग फलन कहते हैं। ये प्रोफेसर वाटसन ने बोला था। उसके बाद में ये घटक कौन-कौन से हैं, तो घटक देख लेते हैं। देखो मांग को प्रभावित करने वाले घटक कौन-कौन से हैं, उन घटकों को हम जान लेते हैं, तो ध्यान से देखना है। देखो पहला घटक होता है मांग को प्रभावित करने वाले, ये होता है उपभोक्ता की आय, कि उपभोक्ता की आय क्या है, ठीक है, उपभोक्ता की रुचियां क्या है। अब देखो, देखो उपभोक्ता किसे कहेंगे, जो माल को खरीद रहा है, जो भी हमने कोई वस्तु बनाई उसकी आय है, मान लो वो दस हजार, एक लाख रुपए कमाता है महीने के, तो वो ऐसा तो नहीं है वो फिफ्टी परसेंट तो जरूर खर्च करता होगा, मतलब फिफ्टी परसेंट, पचास परसेंट, पचास हजार तो जरूर खर्च करता होगा महीने में, एक लाख कमा रहा है तो पचास हजार जरूर खर्च करेगा, ये उसकी आय के ऊपर डिपेंड करता है। उसकी रुचि क्या है, किस चीज में उस उपभोक्ता जो एक लाख रुपए कमा रहा है तो वो ज्यादातर किस किस चीज में खर्च कर रहा है पैसे, तो उस रुचि को हम देखना है, ठीक है, तभी प्रभावित करने वाले का उसकी रुचियां के बारे में, और कीमत परिवर्तन के बारे में, जनसंख्या का आकार के बारे में, आय वितरण के बारे में, वस्तु की कीमत के बारे में, संबंधित वस्तु की कीमतों के बारे में, ये हमें मांग को प्रभावित करने वाले घटक हैं। उसके बाद में यहां बोला गया है उपरोक्त तत्वों को मिलाकर मांग फलन तैयार किया जाता है। मतलब इन घटकों को देखकर उनकी आय क्या है, रुचि क्या है, परिवर्तन कितना हुआ, जनसंख्या का आकार क्या हुआ, कितनी बड़ी जनसंख्या, आय वितरण क्या है, वस्तु की कीमत क्या है, पहले कितनी थी, अब संबंध और संबंधित वस्तु की कीमतें उनसे कैसी कैसी दे रखी है, तो वो सब कुछ ये मिलाकर इनका निचोड़ निकालना मांग फलन कहलाता है। ये, ये निम्न समीकरण द्वारा व्यक्त होता है। तो यहाँ आप समीकरण की कभी बात करो तो कौन सी समीकरण आप लगाओगे, तो ये वाली समीकरण आप देख सकते हैं कि डी एक्स बराबर P X dot P X देख सकते हो, पी जेड सब देख सकते हैं, और डी डी तक, यहाँ तक देखो आर तक दे रखा है, मैं दोबारा से रिपीट यहाँ मिटा देता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। देख लो, ये देखो ये हो गया हमारा डी एक्स बराबर होता है डी, दोबारा से रिपीट करते हैं, देखो ये वाला, इसको देखो, ये वाला यहाँ से देखेंगे, जस्ट मोमेंट, देखो ये वाला इतना चेक करो, जो हमने ये येलो कलर का जो हमने देखो इसको अंडरलाइन किया, इसको देखो ध्यान से, बॉर्डर लाइन किया है, यहाँ देखो पी एक्स और P R by T E P और बाई डी, ये हमें ये एक समीकरण को लिखना बहुत जरूरी है, जिसे हम मांग फलन की समीकरण भी बोलते हैं। तो इस तरीके से बस आपको याद करना है, बाकी कुछ खास नहीं है। इस हेडिंग को आप डाल दिया करो और उसके बाद में इसको एक यहाँ से, ठीक है, ये चीज सिस्टम मैंने आपको पूरा क्लियर करा दिया, ये उत्तर हो गया। तो बस इतना आपको याद करना था, कुछ खास नहीं था। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.